विंटर वेकेशन की छुट्टियाँ हों और बच्चे घर पे हों तो उन्हें कुछ ना कुछ ऐसा चाहिए जो मार्केट के जैसा हो और खाकर उन्हें मज़ा आ जाए। तो चलिए आज हम बनाते हैं यहाँ पर potato cheese balls, जो बच्चों की बहुत ही फेवरेट होती है। और अगर आपके बच्चों की फेवरेट हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर लिए हैं उबले हुए आलू चीज़ बॉल्स बनाने के लिए, क्योंकि हम यहाँ पर potato cheese balls बना रहे हैं। तो आलू को मैश कर लीजिए, पर बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, मतलब आलू गीला नहीं होना चाहिए कि एकदम से स्टिकी सा हो जाए। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डालेंगे खूब ढेर सारा हरा धनिया और अदरक, हरी मिर्ची। यहाँ पर मसाले बहुत ज़्यादा नहीं पड़ते हैं और ख़ास तौर से अगर बच्चों के लिए है तो मिर्ची वगैरह आप स्किप भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर महीन कट करके डाला है एक मीडियम साइज का प्याज। तो यहाँ पर अदरक को ग्रेट करके डालिए और साथ में मिर्ची को बहुत महीन चॉप कर दीजिए। एक चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर ओरिगेनो डाला है और chilly flecks. Chilly flecks तीखा नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे और इसको ना हाथों से इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब आप इस तरह से हाथ में बनाकर देख लीजिए कि अच्छे से बॉल बन रहा है या नहीं, और इसको ना बहुत चिपचिपा नहीं करना है। तो स्टफिंग को साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर हम एक घोल तैयार करेंगे। तो घोल के लिए मैंने maida, नमक, chilly flecks, origano ये चीज़ें ली हैं। और नमक का थोड़ा सा ध्यान रखते हुए डालिए क्योंकि नमक हमने आलूओं में भी डाला है। अब इसको ना हमें घोल कर पतला सा घोल बनाना है। तो पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालिए। जब आप इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ना तो ये परफेक्ट घोल यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह का चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत रखिएगा क्योंकि चीज़ बॉल्स में ना जो ऊपर लेयर होती है वो मैदे की बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है, पतली सी लेयर लगाई जाती है ताकि bread crumbs उसमें अच्छे से चिपक जाए। अब यहाँ पर ले रही हूँ मैं इस तरह की चीज़ स्लाइस, क्योंकि अभी बहुत सर्दियाँ हैं और मेरे पास क्यूब्स नहीं है चीज़ के, इसलिए देखिए मैं इनको किस तरह से इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर इसको पहले खोल लेते हैं। ये देखिए तो साइड से यहाँ बहुत आसानी से खुल गया ये, मुझे पता नहीं था तो मैं आगे साइड से इसको खोल रही थी। अब मैं क्या करूँगी, मुझे इसके क्यूब्स बनाने हैं तो इस तरह से कट लगा लीजिए और इसको अच्छे से रोल रोल कर लीजिए। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने क्या किया था, इस तरह से रोल बना लिए थे। तो जो चीज़ बॉल्स बनाएंगे ना हम, उसके अंदर इस तरह से रोल्स बनाकर रख देंगे। और जो मार्केट में क्यूब्स आते हैं चीज़ के, वो भी इसी तरह से आते हैं। तो इस तरह से अगर आपको बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं डालनी है तो आप इस तरह से छोटे रोल उसमें रख दीजिए, चीज़ का टेस्ट अच्छा आएगा।
अब चलिए फटाफट से इसको बना लेते हैं। तो मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए साइड में रख लिया है। अब हम अपने potato cheese balls रेडी करते हैं। तो इस तरह से आलू की टिक्की बनाइए और उसमें रख दीजिए बीच में चीज़ और इसको इस तरह से कवर कीजिए ताकि चीज़ बाहर ना निकले और वो अंदर ही अच्छे से मेल्ट हो जाए। बढ़िया से हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा तेल लगा लीजिए हाथों में और हल्के हाथों से इस तरह से अच्छे से लड्डू बना लीजिए और उसको डालिए बेसन, ये सॉरी बेसन नहीं, मैदे के घोल में। तो मैंने क्या किया था, मैंने पहले ये सारे के सारे लड्डू बनाकर रेडी कर लिए थे। इससे होता क्या है, जब हम इनको फ्राई करते हैं तो हमें बहुत अच्छे से गर्म तेल चाहिए होता है, क्योंकि हल्के गर्म तेल में ये तेल को सोख लेंगे। तो तेल जब अच्छे से गर्म होगा तो ये ज़्यादा ऑयली नहीं बनते हैं और ये बढ़िया से एकदम ड्राई ड्राई सिक कर ऊपर आ जाते हैं। तो मैदे के घोल में इसको डालेंगे और इस तरह से जो हमने bread crumbs रखा है, और bread crumbs आप ताज़ी ब्रेड को भी मिक्सी में बस चक्कर लगा दीजिए, दो जार में डालकर bread crumbs रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर अच्छा सा गरम तेल होना चाहिए और बस मैदे के घोल में डालिए, bread crumbs में लपेटिए और चीज़ बॉल्स को डालते जाइए। यहाँ पर हल्का सा इनको पलट दीजिए जब ये थोड़े से एक साइड अच्छे से सिक जाएं। इससे अच्छा और टेस्टी नाश्ता आप बच्चों को नहीं दे सकते बना के। कुछ थोड़ा सा चीज़ है इसमें पर बच्चों को पसंद होता है, इसलिए कभी-कभी उन्हें कुछ ऐसा बनाकर दे देते हैं। इस समय तो सर्दियां हैं, बच्चों को भी पसंद आता है। आप इसको किटी पार्टी के लिए बना सकते हैं, बच्चों की बर्थडे पार्टी के लिए बना सकते हैं, या अचानक से मेहमान आ जाएं और अगर आपके पास चीज़ है तो फिर आप ये potato cheese balls बना सकते हैं, क्योंकि बाकी चीज़ें तो नॉर्मली घर में सभी की मिल जाती हैं। इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी डाला जाता है, अगर आपको पसंद हो तो आप उसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे ये टेस्टी से potato cheese balls बनकर तैयार हो गए हैं, जो बहुत ही क्रंची और करारे बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं क्योंकि इनमें ढेर सारा चीज़ भरा होता है। तो अगर आपको ये टेस्टी से इजी और simple perfect cheese potato cheese rolls की रेसिपी पसंद आए ना, तो एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए एंजॉय कीजिए टेस्टी से potato cheese balls. और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है ना, एक बार ट्राई कीजिएगा। ये देखिए क्रंची और करारे potato cheese balls.